So hi hello everyone, welcome back to our channel, this is Saturn Capital. तो चलिए आज इस सेक्शन में हम बात करेंगे कल के लिए कौन से बेहतरीन stocks हैं जिसमें पोजीशन बना सकते हैं और कल जो हमने stock एनालिसिस किया था उसका कैसा परफॉर्मेंस रहा, आज के मार्केट में कैसा stock ने परफॉर्म किया, कौन सा स्टॉप लॉस हिट हुआ, कौन सा टारगेट हिट हुआ, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर, वीडियो एक एजुकेशनल पर्पस के लिए है, मोटो है आपको सिखाना। सो, कल जो हमने दो stocks के बारे में बताया था वो था सिंच इंटरनेशनल करके और टेक महिंद्रा करके दो। आ, सिंच का जो हमारा व्यू था वीकली का था और टेक महिंद्रा का व्यू था हमारा डेली का था। तो ये हमने बोला था सात सौ पैंसठ के करीब में आएगा तो लेंगे, सिक्स एट्टी का स्टॉप लॉस था और सेम एज टेक महिंद्रा का बारह सौ नब्बे का स्टॉप लॉस था। सो, देखते हैं आज इसका परफॉर्मेंस कैसा रहा हमारे मार्केट में। सो, उसके बारे में एनालिसिस करेंगे। सो, आ जाते हैं हम अपने एंजल के Demat Account पे और हम यहाँ क्लिक करते हैं। सबसे पहले सिंच की बात करते हैं। तो सिंज हम ले लेते हैं यहाँ डे के फ्रेम में, क्योंकि हमारा टाइम व्यू जो है डे में है, तो यहाँ हम आ गए डे में। सॉरी, सिंज का जो व्यू है हमारा वीक का है। सो अभी हम आज अभी डे के बेसिस पर एनालिसिस करेंगे, उसके बाद देखेंगे वीक का कैसा परफॉर्मेंस है। सो आप आ, ये देखो, आप आज का जो हाई गया है वो है सेवन सेवन थ्री और कल का जो हाई था वो सेवन सेवन वन पॉइंट फाइव था, लगभग दो ढाई रुपए का आज हाई लगा के आया है। अभी भी मार्केट में पॉजिटिवनेस बच्ची बनी हुई है एंड हो सकता है मार्केट कल परसों दो दिन में आठ सौ दो जाएगा। लेकिन आज अगर आपने इसको बाई किया होगा तो आज आपका पोर्टफोलियो जो होगा वो माइनस में होगा। सो, क्यों माइनस में था, हमारी स्ट्रैटेजी क्या थी लेने की, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। वीकली डिस्कस कर लेते हैं, वीकली सिंच कैसा दिख रहा है। सो वीकली आप देखेंगे तो वीकली भी सिंच बहुत ही अट्रैक्टिव दिख रहा है। ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर, फिफ्टी नीचे, पहला कंडीशन मैच, ट्वेंटी से एटी की तरफ दूसरा कंडीशन मैच और तीसरा फिफ्टी को क्रॉस करता हुआ आ रहा सही, तो यहाँ तीसरा कंडीशन मैच। नेक्स्ट टारगेट हमारा वीकली आठ सौ तेरह, उसके बाद आठ सौ पचहत्तर जो हमने आपको बोला था, हमने स्टॉप लॉस भी बोला था छह सौ अस्सी लगा के चलना है। अब देखिए कल के वीडियो में आ, हमने जो बात किया था उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि कल के वीडियो में हमने क्या बात किया था कि हमें पोजीशन कब बनाना है, हमने गलती कहाँ की। सो, ये रहा पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में और हमने बोला था पंद्रह मिनट और थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम में जब हम मैच हो तब हम इसमें पोजीशन बनाएंगे और हो सकता है हमें आधा मार्केट इंतजार भी करना पड़े। सो पंद्रह मिनट और थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम में हम अपना पोजीशन बनाएंगे। सो वीडियो कल का प्ले करते हैं, देखते हैं वीडियो में हमने क्या बताया था और हमने कहाँ गलती की, वो आज एनालिसिस करेंगे, क्योंकि गलतियों से ही सीखना है। हम भी ह्यूमन हैं, हम भी मिस्टेक कर सकते हैं, तो वो गलती को सुधारना है ताकि आगे चल के वो रिपीट ना हो।
सो, ये रहा कल का वीडियो और हम प्ले कर रहे हैं लगभग यहाँ कहीं हमने आपको बताया था सिंज जब हम बोल रहे थे कि लेना है तब हमने यहाँ एक्सप्लेन किया था, तो इसको प्ले करके देखते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पे भी ये वीडियो है, वो आप देखेंगे और फिर हम एनालिसिस करेंगे कहाँ गलती किया हमने।
करना नहीं आपको आ जाइए यहाँ पंद्रह मिनट का आपको टाइम फ्रेम खोल लेना है और पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम में आपको हमारी तीनों स्ट्रैटेजी मिलानी है।
ये आपको ये जानना बहुत जरूरी है। सिंज आ जाइए, 20 मूविंग एवरेज ऊपर, 50 नीचे, पहला कंडीशन मैच, दूसरा 20 से 80 की तरफ जाता है स्टॉक आरएसआई, दूसरा कंडीशन मैच, और तीसरा 50 से ऊपर होना चाहिए आरएसआई, तो तीसरा कंडीशन यहाँ मैच। तो लेकिन यहाँ देखो आरएसआई नीचे की तरफ आ रहा है, तो अभी आपको इंतजार करना है। आप हाफ एन आवर का आप खोल लेना। अगर मार्केट यहाँ कहीं सस्टेन करता है सेवन सिक्स सिक्स पे तो हम थोड़ा सा क्वांटिटी बना सकते हैं, लेकिन अगर ये स्टॉक का आरएसआई नीचे आता है तो नीचे आने देना है। और जहां से ऐसी ये टर्न होता है, हो सकता है 759 पे हमें अपना एक टारगेट एंट्री मिले, तो आपको हो सकता है आधा मार्केट इंतजार भी करना पड़े, तो कोई बात नहीं, हम यहाँ इंतजार कर सकते हैं। और जैसे ही हमारा स्टॉकेस्टिक आरएसआई हमारी स्ट्रैटेजी पे आता है, जैसे ही ये नीचे की तरफ आता है और नीचे से ऊपर की तरफ बनता है, तो हमें इसमें पोजीशन बनाना है, वरना हम मार्केट में इंतजार करेंगे। जब हमारी स्ट्रैटेजी पे मैच होगा हाफ एन आवर के चार्ट में, तब हम इसमें अपना पोजीशन बनाएंगे। तो ये टाइम फ्रेम में हमारी स्ट्रैटेजी मैच होनी चाहिए। देखो डेशन जोन में था और यहाँ से अभी ब्रेकआउट हुआ है, हो सकता है ब्रेकआउट देके एक वापस से रिटेस्ट करे, 766 पे आए तो एक पोजीशन बना सकते हैं, और यहाँ से अगर ऊपर जाता है तो हमें 802 भी देखने को मिल सकता है। अगर नीचे आता है तो 759 तक हम पोजीशन बनाएंगे। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि 7665। सो जैसा कि हमने कल डिस्कस किया था कि जैसी हमारी स्ट्रैटेजी मैच होती है, यानी ये नीचे से ऊपर की तरफ जाए, जो कि यहाँ, यहाँ देखिए, यहाँ हमने इस वाले वीडियो में आपको बताया है, यहाँ ये, ये दो स्ट्रैटेजी, और ये जैसे ही आरएसआई 50 से नीचे की तरफ ऊपर की तरफ जाता है तब हमें पोजीशन बनाना है। लेकिन हमने यही एक मिस्टेक कर दी, क्योंकि मार्केट ओपन हुआ और हमने इसे नहीं देखा, आ, इसको नजरअंदाज किया, और एज ए एक्साइटमेंट में आके, क्योंकि आते ही ये हाई लग गया था इसका, लगभग अगर हम हाई की बात करें तो हाई लग गया था 773, तो एक्साइटमेंट में आके हमने इसमें पोजीशन बना लिया। अब हमने अपनी स्ट्रैटेजी, वी आर ह्यूमंस, तो मिस्टेक हो सकती है, तो ये हमारी मिस्टेक्स थी। तो इससे क्या सीख मिलता है कि हमें अपनी स्ट्रैटेजी, ये स्ट्रैटेजी हमने ही आपको बताई है और हम ही नहीं फॉलो कर पाए, तो दिस इज आवर मिस्टेक. तो इसको सुधारना है कि जब तक हमारी स्ट्रैटेजी पे नहीं मैच हो, अगर आप डे बेसिस पे पोजीशन बना रहे हो तो 15 मिनट और 30 मिनट्स के टाइम फ्रेम में आपको ये दोनों स्ट्रैटेजी मैच कर लेना। और जैसे ही ये यहाँ हमने जो वीडियो में बताया था, तो अभी हमें इस मार्केट में देखो कहीं नहीं मौका मिला है पोजीशन बनाने का, अभी हमारी यहाँ पे स्ट्रैटेजी मैच ही नहीं हुई है। तो यहाँ देखो, यहाँ 30 मिनट्स में नीचे आया, ये अपने सुपर ट्रेंड पे है, और जब ये जैसे नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा तो हो सकता है 54 या अंठावन या 60 पे जाए, तब हम एक एंट्री हमें बनती तब एंट्री हम बनाते। सो चलो कोई बात नहीं, ये मिस्टेक है, ये दोबारा हमें रिपीट नहीं करना है। लेकिन अब भी अगर आपके पास पोजीशन है तो प्रॉपर स्टॉप लॉस लेके साथ चलिए। और मेरा जो एक्सपेक्टेशन है, मेरा जो गणित कहता है कि वीकली बेसिस का जो हमारा व्यू है और वीकली बेसिस का जो हमारा स्टॉप लॉस है वो टच नहीं होना चाहिए। एंड हम इसमें एक प्रॉफिटेबल ट्रेड लेके निकलेंगे। 800 तक का हमारा जो टारगेट है। सेम चीज हमने टेक महिंद्रा में भी की, तो टेक महिंद्रा में भी यही सेम गलती है, हम अपनी स्ट्रैटेजी को खुद नहीं फॉलो किए, लेकिन कोई बात नहीं, टेक महिंद्रा में भी हम अपना प्रॉपर स्टॉप लॉस लेके काम करेंगे। तो आप टेक महिंद्रा में देखोगे हमने 1290 का स्टॉप लॉस आपको दिया हुआ था और 1450 का टारगेट दिया हुआ था। तो टेक महिंद्रा के आधे घंटे के टाइम फ्रेम में भी आप देखोगे, सो ये आज का देखो, सिक्सटीन फरवरी, सेवन, सेवन फरवरी नौ पंद्रह मार्केट नीचे आ रहा था, एक रेड कैंडल बना और सीधा नीचे आया और ये भी नीचे आया और यहाँ पे हमारी स्ट्रैटेजी फुलफिल नहीं हुई, नीचे से ऊपर की तरफ 20 और ये 50 को क्रॉस नहीं किया हुआ था, तो अभी भी हमें इसमें भी हमें पोजीशन अभी नहीं बनाना था। तो ये दो गलतियां की हैं हमने जिसको हमें अगले ट्रेड में नहीं करना है। और ये ध्यान रखना है जब भी मार्केट ओपन होता है तो आपको एक्साइटमेंट में आके पोजीशन नहीं बनाना है। इस गलती से हमको यही सीख मिलती है, क्योंकि हम भी कभी-कभी एक्साइटमेंट में आते हैं, जैसे लगता है हमारा प्रॉफिट छूट जाएगा, हम प्रॉफिट नहीं बुक कर पाएंगे, हम लेट एंट्री करेंगे। तो ये सारा इमोशंस को कंट्रोल करना पड़ता है। जब हम इमोशंस को कंट्रोल करेंगे तब हम एक अच्छा पोजीशन बना पाएंगे। अब देखिए विप्रो में मैं एग्जांपल आपको दे रहा हूं ताकि आप सीखो इस वीडियो से। विप्रो में हमने देखो कितना अच्छा पोजीशन बनाया था। तो विप्रो में देखो 15 मिनट के टाइम फ्रेम में हम देख लेते हैं, जो 6 तारीख को हमने पोजीशन बनाया था 482 पे। आ, यहां अगर आप परफॉर्मेंस में आओगे सो विप्रो में हमने पोजीशन बनाया था, हाँ पांच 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 को हमने बोला था विप्रो में पोजीशन बनाने के लिए। सो आइए विप्रो हम देखते हैं। सो यहां देखो विप्रो छह, छह में अगर हम देखेंगे विप्रो को, this is our sixth, तो पांच बज के पंद्रह मिनट पे यहाँ विप्रो खत्म होता है, मार्केट ओपन खत्म होता है और नौ बज के पंद्रह मिनट में हमारी ये तीनों स्ट्रैटेजी मैच होती है। सो तीनों स्ट्रैटेजी क्या, 20 मूविंग एवरेज ऊपर, 50 को क्रॉस करता हुआ, 20 मूविंग एवरेज ऊपर, 50 नीचे। अब ये सेम चीज 9:15 में क्या आधे घंटे के टाइम फ्रेम में मैच हुआ, तो यहां आ जाओ आधे घंटे के टाइम फ्रेम में, 6 तारीख को आधे घंटे के टाइम फ्रेम में, तो ये 1 तारीख हो गया। अब ये हो गया 6 तारीख को नौ बज के पंद्रह मिनट में आप यहां देखो तीनों स्ट्रैटेजी मैच हुई। अगर इसमें आपने 482 में पोजीशन बनाया था तो आप, आपने यहाँ पे 500 में टारगेट बुक किया, क्योंकि यहां से गया मार्केट तो पॉजिटिव हुआ और 501 में आपने प्रॉफिट बुक किया होगा। तो ये जब तक दो स्ट्रैटेजी ना मैच हो, 15 मिनट और 30 मिनट, हम जो एनालिसिस करते हैं four hour day basis, week basis, monthly analysis करके देते हैं। जो पोजीशन बनानी है डे डे के अकॉर्डिंग तो 15 और 30 मिनट्स में इसमें क्या होगा, आप इंटरडे में भी प्रॉफिट बुक कर पाएंगे। अगर आपको इंटरडे और हफ्ता दो हफ्ता इंतजार करना है तो बहुत अच्छा है, तो हम डे और चार घंटे के बेसिस पे बना लेंगे, प्रॉपर स्टॉप लॉस लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमारा मकसद ये होता है कि जब हम घुसे तो हम प्रॉफिटेबल में हो, प्रॉफिटेबल ट्रेड में हो कि एग्जैक्ट थोड़ी सी टाइमिंग हम पकड़ लें, ऑल्दो मार्केट में कोई हाई और लो नहीं पकड़ सकता। सो, हमारी कोशिश होती है कि हम पंद्रह मिनट में जितना नीचे जा सके उतना नीचे हम बाई कर, कर लें। सो, ये था हमारा आज की जो मिस्टेक थी उसको हमने आइडेंटिफाई किया और हम अपने यहाँ पे चार्ट पे भी मेंटेन कर लेंगे कि always follow your strategy, don't be over excited. Over excite नहीं होना है जब मार्केट ओपन हो, पहला चीज। और दूसरा, wait for strategy to match in 15 minute and 30 minute, तब हम पोजीशन बनाएंगे उस दिन डे बेसिस पे। तो ये दो चीजें हैं। सो होप आप, आप, आपको भी कुछ सीखने को मिला होगा यहां से कि हाँ। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कल के लिए कौन से बेहतरीन stocks हैं जिसमें हम पोजीशन बना सकते हैं। तो हमको अपने एंजल के डीमेट अकाउंट पे आ जाना है, हमें अपने होम पे जाना है और डेरिवेटिव मार्केट में आ जाना है। सो डेरिवेटिव मार्केट में आएंगे तो यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप और शॉर्ट कवरिंग में दो जगह हमें देखना है कि कहाँ पे बड़े प्लेयर्स पोजीशन बना रहे हैं। हमें उस ये stocks अगर हमारी स्ट्रैटेजी में मैच होता है तो हम इसमें कल के बेसिस पे पोजीशन बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, पहला जो stocks निकल के आता है हमारे सामने वो है आरती इंडस्ट्रीज। तो देखो आरती इंडस्ट्रीज यहाँ लग गया, तो अगर हम इसकी चार घंटे के टाइम फ्रेम में देखें सो आप यहाँ देखो ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर फिफ्टी नीचे, पहला कंडीशन होता है मैच। एंड अगर हम दूसरा कंडीशन देखें यहाँ स्टॉक साइड ट्वेंटी से एटी की तरफ, ऑलरेडी ये एटी से ऊपर है, तो क्या ये वर्थ रिस्क टेकिंग है, क्या हम इसमें एक रिस्क ले सकते हैं, ये क्वेश्चन आता है। और तीसरा फिफ्टी से ऊपर आरएसआई सिक्सटी फाइव है, तो ये तीसरा कंडीशन होता है यहाँ मैच। अब हमें देखना है कि क्या ये हमारे डे के टाइम फ्रेम में भी मैच होता है कि नहीं होता है। तो ये दो टाइम फ्रेम में मैच होना इंपॉर्टेंट है, तब हम जान जाएंगे हमारा stock स्ट्रांग है। तो डे के टाइम फ्रेम में आए तो आप देखो ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर फिफ्टी नीचे, स्टॉक का आरएसआई ट्वेंटी से एटी की तरफ फिफ्टी नाइन है, तो हो सकता है ये आ, हमारे पास अभी फोर्टी परसेंट का मोमेंट है, तो सेकंड कंडीशन भी होता है मैच। तीसरा फिफ्टी से ऊपर आरएसआई सिक्सटी थ्री है, तो तीसरा कंडीशन भी होता है यहाँ मैच।
और देखो यहाँ पे एक शानदार डब्ल्यू पैटर्न बना हुआ है और यहाँ से ये ब्रेकआउट है। तो नेक्स्ट टारगेट हमारा हो जाता है 683 का डे बेसिस पे। और अगर हम नेक्स्ट टारगेट इसका देखें तो सात सौ सत्रह रुपए का हमारा एक नेक्स्ट टारगेट होता है। तो ये दो टारगेट लेके चलना है आरती इंडस्ट्रीज में। पोजीशन कब बनाना है आपको, एंड अगर आप मंथली यहाँ देखोगे सो मंथली भी काफी अच्छा फॉर्मेशन है। देखोगे मंथली भी हमारी स्ट्रैटेजी मैच हो रही है। तो मंथली देखो 20 मूविंग एवरेज ऊपर 50 नीचे, तो पहला कंडीशन मैच, 20 से 80 की तरफ स्टॉक आरएसआई, दूसरा कंडीशन मैच और 50 को क्रॉस करता हुआ आरएसआई, तो 734 तक आराम से, हमें कोई दिक्कत नहीं है। पहला 701, फिर दूसरा 734। मंथली भी अगर हम 2-3 महीने भी रहते हैं तो 734 से प्लस हम जा सकते हैं इस आरती इंडस्ट्रीज में। अब हमको पोजीशन कब बनाना है, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आ जाना है आपको। अब 15 मिनट के टाइम फ्रेम और हाफ एन आवर के टाइम फ्रेम में आपको इंतजार करना है। कल मार्केट ओपन होते ही पोजीशन आपको नहीं बनाना है आरती इंडस्ट्रीज में। जो गलती हमने अभी की थी वो हम कल नहीं करेंगे, हम इंतजार करेंगे। अगर 30 मिनट्स में हम देखें तो 30 मिनट्स में देखो आरती इंडस्ट्रीज गिर रहा है, तो नीचे आराम से आने दो। जैसे ये नीचे से 20 को क्रॉस करता है, और हो सकता है ये या तो यहीं से ऊपर हो जाए या फिर नीचे जाके 50 को क्रॉस करे, तब हम इसको पोजीशन बनाएंगे। सो आप देखना, हो सकता है इस तरीके से मार्केट कंसोलिडेट करे, यहाँ आएगा मार्केट, यहाँ कंसोलिडेट होगा, कंसोलिडेट हो गया, अगर नीचे का ब्रेकआउट देता है तो हम इंतजार करेंगे, ऊपर का ब्रेकआउट देता है तो हम पोजीशन बनाएंगे। तो आपको हमारी तीन स्ट्रैटेजी याद रखनी है। 30 मिनट्स के टाइम फ्रेम में यहाँ पे अभी कैंडल बनने दो, यहाँ हो सकता है बन के आए, स्टॉकिस्टिक आरएसआई नीचे से ऊपर तक जाने दो, आरएसआई नीचे अगर ये 50 को क्रॉस करता है तो इंतजार करना है 50 से ऊपर हो तब हम पोजीशन इसमें बनाएंगे। सो ये है आरती इंडस्ट्रीज का। अब एक घंटे के टाइम फ्रेम में भी देखो यहाँ पे नीचे की तरफ आ रहा है, तो हमें मार्केट ओपन होते ही पोजीशन नहीं बनानी है, हमें इंतजार करना है। जैसे ये नीचे से ऊपर की तरफ होगा, और हो सकता है ये नीचे से ऊपर की तरफ हो तो 662 तक आए, उससे नीचे भी आ सकता है, 659 भी आ सकता है, तब हम एक पोजीशन बनाएंगे तो हम एक लंबा रैली पकड़ सकते हैं। तो ये, ये 15 मिनट और 30 मिनट में घुस, घुसने का चक्कर ये है कि जैसे ही हम घुसे हम प्रॉफिटेबल हों, तो दैट इज वाई 15 मिनट और 30 मिनट्स के चार्ट टाइम फ्रेम में घुसना इज इंपॉर्टेंट। अब आओ दूसरा stock देखते हैं, सीसीएल का कैसा आ, क्या है। सीसीएल में हम 4 घंटे में किस तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं। तो ये रहा हमारे पास सीसीएल। तो आप अगर सीसीएल देखोगे तो सीसीएल का हो सकता है सीसीएल आपके लिए आ, नया नाम हो, तो सीसीएल अगर आप आ जाओ, सीसीएल प्रोडक्ट अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ देखो 8,871 करोड़ की कंपनी है। डेट इसके पास 1 से कम है, 0.7 से कम है, सो दिस इज गुड. तो 4 घंटे के टाइम फ्रेम में अगर हम सीसीएल देखते हैं तो आप देखो यहाँ 20 मूविंग एवरेज ऊपर 50 नीचे, तो पहला कंडीशन होता है मैच, 20 से 80 की तरफ जाता हुआ स्टॉक एसआई दूसरा कंडीशन होता है मैच, और तीसरा 50 को क्रॉस करता हुआ आरएसआई 59 है, तो ऑलमोस्ट 40% का मोमेंटम बाकी है, तो तीसरा कंडीशन होता है मैच। तो एक टाइम फ्रेम पे मैच हो गया। इट्स इंपॉर्टेंट कि डे के टाइम फ्रेम पे भी मैच हो, तो आ जाओ देखते हैं क्या डे के टाइम फ्रेम पे मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो अगर हम यहाँ डे के टाइम फ्रेम पे देखें तो 20 मूविंग एवरेज ऊपर 50 नीचे, स्टॉक का आरएसआई 26 है, सो नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा और 50 से ऊपर है, आरएसआई 57 है, तो अभी हमारे पास 40% का मोमेंटम बाकी है। तो हम इसमें एक पोजीशन बना सकते हैं। कब बनाना है हमें, अगेन 15 मिनट और 30 मिनट के टाइम फ्रेम में बनाना है। अगर हम 15 मिनट का यहाँ टाइम फ्रेम अगर देखें तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम में अगर आप देखो सो 20 मूविंग एवरेज ऊपर है, 50 नीचे है। एंड यहाँ पे देखो stock साइज ऑलरेडी 87 से ऊपर है, तो क्या ये वर्थ रिस्क टेकिंग है? ठीक है। और यहाँ पे अगर देखोगे आरएसआई 81 से ऊपर है, ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट का मूवमेंट है और नेक्स्ट टारगेट 683 दिख रहा है 15 मिनट में। लेकिन हम इसको चेक करेंगे कि 30 मिनट में क्या स्थिति है। तो देखो 30 मिनट में ऑलरेडी स्टॉक आरएसआई 100 से ऊपर है, तो हमें इंतजार करना है, हो सकता है ये नीचे आए और नीचे से जैसे ऊपर की तरफ बने तब हम इसमें पोजीशन बनाएंगे। तो आपको मार्केट में थोड़ा पेशेंस के साथ काम करना है, ऐसा नहीं है कि मार्केट ओपन होते ही घुस जाना है। तो अब यहाँ क्रॉसओवर हुआ है, हो सकता है कल मार्केट 667 से लेकर 679 तक जाए और वहां से एक वापस आए, एक रिटेस्ट करे 661 पे, तब हम एक पोजीशन बना सकते हैं। तो वो पोजीशन हमारा लॉन्ग लास्टिंग होगा। तो आप यहाँ देखो, जैसे यहाँ मार्केट अभी टू घंटे के टू आवर्स के टाइम फ्रेम पे देखें तो भी हमारा यहाँ स्ट्रैटेजी मैच हो रहा है। सो, जैसे ही इसको क्रॉस करेगा 679 जाने का चांस है, उसके बाद 691। सो 15 मिनट और 30 मिनट्स के टाइम फ्रेम में आप लगा लेना। 30 मिनट्स के टाइम फ्रेम में जैसे ही ये नीचे की तरफ आना अगर शुरू होता है तो हम पोजीशन बनाएंगे। अगर ये यहाँ सस्टेन होता है 659 पे और हमें इंतजार करना है कि सस्टेन होकर किस तरीके का ब्रेकआउट जाता है, तो हम वहां पे पोजीशन बनाएंगे। तो इससे क्या होगा, अगर आपको इंट्राडे का गेन करना होगा वो भी कर सकते हैं। और आप इतना ध्यान रखो ये SWING TRADING है, तो आपको 4 दिन से लेकर एक हफ्ते दो हफ्ते का व्यू रखना पड़ेगा इस मार्केट में, तभी आप पैसा बना पाओगे। आप सोचोगे आज घुस के आज ही प्रॉफिट बना पाए, तो वो भी हो सकता है जब हम प्रॉपर तरीके से स्ट्रेटेजी फॉलो करें, लक बाई चांस, लेकिन हमें 4 दिन से एक हफ्ते तक इंतजार करना है मार्केट में प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ, तब हमको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। तो चलिए हम यहाँ नोट कर लेते हैं कल के लिए हमने जो जो stocks फाइंड आउट किए हैं, कौन कौन से stocks हैं, हम यहाँ अपने एक्सेल सीट पे मेंटेन कर लेते हैं। सो पहला stock सीसीएल और दूसरा stocks जो निकल के आया है वो है Aarti industries. So Aarti industries हम यहाँ लगा लेते हैं। सो ये रहा हमारा दो stock. सीसीएल हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं 660 के करीब में घुसेंगे। सो आपको हमेशा ध्यान देना है 15 मिनट सीसीएल अगर आप ले रहे हैं तो 15 मिनट और 30 मिनट के टाइम फ्रेम में आप घुसिएगा। 15 मिनट और 30 मिनट्स के टाइम फ्रेम में घुसिएगा। अगर 30 मिनट्स के टाइम फ्रेम में जैसे ये डाउनवर्ड पोजीशन बनाता है तो आपको इंतजार करना है, इंतजार करना है कि ताकि ये 20 से ऊपर जाए और आरएसआई नीचे से ऊपर की तरफ जाए, तब आपको पोजीशन बनाना है। ये गलती दोबारा नहीं करनी है। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि अगर ये नीचे आता है तो लगभग 660 के करीब में आएगा, तो हम इसमें छह सौ साठ वगैरह के करीब में हम एक पोजीशन बनाएंगे और इसको 3 से 4 दिन तक होल्ड करेंगे जब तक हमारा टारगेट नहीं आता।
दूसरा, आरती इंडस्ट्रीज। आरती इंडस्ट्रीज में काफी ख्याल रखना है आपको, क्योंकि आरती इंडस्ट्रीज का सुबह खुलते ही नहीं घुसना है। आरती इंडस्ट्रीज में आपको इंतजार करना है, क्योंकि ऑलरेडी देखो यहाँ डाउनवर्ड मूवमेंट है, तो हमें इंतजार करना है कि ये नीचे से इस तरीके का फॉर्मेशन बनाए। देखो ये इस तरीके से फॉर्मेशन बनाएगा और यहाँ कहीं आप घुसोगे ना तो यहाँ पे देखो यहाँ तक हम आराम से, अगर 662 पे भी घुसोगे, 673 तक आज गया हुआ था, तो 10 से 12 रुपए का मूवमेंट आज के आज ही मिल गया। तो इसलिए इस स्ट्रैटेजी के हिसाब से घुसना इंपॉर्टेंट है, तो हम भी वही करेंगे। मार्केट जैसे ही खुलता है 9:15 से लेकर 9:30 में बहुत वॉलेटाइल होता है, तो उसमें तो आप किसी भी, अगर आप स्विंग trader हैं तो उसमें तो आप पोजीशन नहीं लेना है आपको। अगर वो बहुत ज्यादा नीचे चला जाता है और आपने अच्छा एनालिसिस किया है तब आप पोजीशन बनाओ, लेकिन आपको इंतजार करना है 9:45 के बाद आपको, नौ बज के पैंतालीस के बाद आपको ट्रेड के बारे में सोचना है कि नौ बज के पैंतालीस मिनट के बाद मार्केट स्थिरता आती है, ट्रेंड समझ में आता है। 9:15 में बहुत ज्यादा ऑर्डर बाई और सेल का भी ऑर्डर लगता है, तो बहुत ज्यादा मोमेंटम होता है, तो वहां पे आप, आप या तो फंस सकते हो या तो आपका पैसा भी नुकसान हो सकता है। इसलिए हमको इंतजार करना है। 9:45 के बाद हमेशा पोजीशन बनाना है। दो कैंडल बन जाने दो 15-15 मिनट का, उसके बाद दो कैंडल कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद हमें पोजीशन बनाना है। सो चलिए ये दो stocks है कल के लिए, और हमने अपने एक्सेल में भी मेंशन कर लिया है कि ये दो, दो पोजीशन है, तो इस क्वांटिटी पे करेंगे। अगर आपका रिस्क 500 से अंडर में है तो आपके पास शेयर कितने होने चाहिए, 45 रुपए एक शेयर पे 45 का रिस्क है, तो आपके पास यहाँ पे 10 शेयर होने चाहिए, जहां मैक्सिमम लॉस आपका 450 का होगा। ये कॉन्फिडेंस देगा आपको मार्केट में पोजीशन बनाने के लिए, स्ट्रैटेजी टेस्ट करने के लिए। वैसे ही अगर हमारा रिस्क 6000 के अंडर में है तो हमने यहाँ पोजीशन लिया था 130 के अराउंड, जहां पे हमारा मैक्सिमम रिस्क होगा 5850 का, प्रॉफिट होगा मैक्सिमम 11700 का। अगर 704 टच करता है तो 5850 का प्रॉफिट, 749 टच करता है तो ग्यारह हजार सात सौ, ग्यारह हजार सात सौ का प्रॉफिट। तो चलिए मिलते हैं कल के वीडियो में, कल के वीडियो में। सो तब तक के लिए keep learning and keep earning with Saturn Capital. अगर आपको इस वीडियो से कुछ इंफॉर्मेशन मिला, गेन कर रहे हैं, सीख रहे हैं, तो please like this video, comment करिए, ताकि हमें भी एक सपोर्ट और मोटिवेशन मिलता है। सो थैंक यू, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Over and out, keep learning and keep earning with Saturn Capital.